नमस्कार इस्टोंट आसा करता हूँ आप लोग श्वस्त होंगे और प्रशंचित भी होंगे और निश्रत पढ़ाई भी कर रहे होंगे आज investor quantity की problem ली जा रही है वो एक instrument है आप जैसे उनकी problem है और रियली बहुत अच्छा कुछन है और आप भी कोशिश करोगे कि इस तरह कोशन कैसे कर सकते हैं याद आप investor quantity की place देखना चाहते हो तो नीचे description description link अविलिवल है उस link पर जाकर आप इस चेप्टर की प्लेश देख सकते हो दूसरी चेप्टर की प्लेश देख सकते हो ठीक है यह तो आपकी वी कोई प्रॉलम है तो आप निश्रद वार्ट्चप कर सब्सक्राइब करते हैं कि आपके पास यहां यह दे रखा है कि a1 a2 a3 जो है वह एपी में यह एवन a2 a3 एंड चोन यह सभी टर्म से किसमें है यह पि में तो हम जानते हैं कॉमन डिफ्रेंस क्या होता है कॉमन डिफ्रेंस होता है a2 माइनस a1 या a3 माइनस a2 या a4 माइनस a3 इस तरह सोता है ठीक अब आप देखें कि यहां पर हम D को क्या लिख सकते हैं? यहां पर यह 10 है ध्यां रखिएगा और यहां पर है 10 inverse यहां D कह रहेगा D को हम लिख सकते हैं A2 minus A1 क्यों लेका मैंने A2 minus A1 क्यों हम आपर A1 A2 है ठीक है? तो यहां पर क्या आएगा A1 plus A2 plus 10 inverse यहां पर मैं क्या लिखूँगा? यहां पर मैं A2 minus A1 नहीं लिखूँगा? यहां पर क्या है? 2 और 3 हो गए 2 और 3 है तो मैं यहां पर क्या लिखूँगा? A3 minus A2 upon A3 minus A2 upon A1 A2 plus A3 यह रहेगा plus इसको मैं क्या लिखूँगा? इसको लिखुमा दिया रखिएगा अब टेक्निक समय लें कि ये पहले आएगा और ये बात में आएगा एना तो आप क्या लिख सकते हो A4 माइनस का A3 अपन क्या आएगा 1 प्लस A3 और A4 N प्लस शो अन प्लस ये 10 इंवर्स रहेगा और आप यहाँ पर क्या लिखेंगे आप 12 क्लास के कंसेप्ट देखना चाहते हो पूरे NCRT दौनों जो बोके हैं आपकी उसके पर मैंने आपके लिए 100 कंसेप्ट का एक सीरीज बना रखी है तीक है वश सीरीज को आप मेरी बेब साथ पर ढाटयागे देख सकते हो ठीक है यहाँ आप रवी क्लासिस का एप डाउनलूट कर की भी वश सीरीज को देख सकते हो पूरे कंसेप्ट की केवल कोश्ट 400 रुपे है 400 रुपे में आप बहुत अच्छे concept तियार कर सकते हो और उनकी help से आप बहुत सारी questions अपने बलबूते solve कर सकते हो बिना किसी teacher की help के ठीक है जरू देगे अब यहां पर हम क्या कर सकते हैं हमारे पास एक property होती है हम भी जानते हैं कि 10 inverse x minus y upon 1 plus xy को हम क्या लिखते हैं हम इसे use करेंगे दिया रखियागा इसको हम लिख सकते हैं 10 inverse x minus ka 10 inverse y कितना लिख सकते हैं दिया रखिया एकस minus y A2 minus 10 inverse A1, ठीक है, यह रहे, plus यहां रहेगा 10 inverse A3 minus 10 inverse A2, यहां रहेगा 10 inverse A4 minus 10 inverse A3, and so on, यहां रहेगा 10 inverse An minus 10 inverse An-1, ठीक है, अब ज़रा यह देखें कि इमने से कौन से टम्स कैंसल हो सकते हैं, देखिए, इस A2 से यह A2 कैंसल होगा, यहां पर यह A1 बचलगा, ठीक है, क्योंकि A1 आगी कहीं नहीं आएगा, इससे यह कैंसल होगा, इससे यह कैंसल होगा, लेकिन इससे यह कैंसल हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यह तनम यहां पर आएगा, लेकिन यह कहीं नहीं आएगा, तो आपके पास क्या बचा? आपके पास this minus this बचा. तो आप कहा लेख सकते हो? 10 inverse 10 A N minus 10 inverse 10 inverse A N minus 10 inverse A 1 कि बचा न अब जरा हमएदा इसको उल्टा प्रॉपठी की लगा हैं, तो इसको पार मितर हम लेख सकते हैं तो कि हम कहा लेख सकते हैं? इसको लिख सबते हैं 10 inverse, sorry 10, 10 inverse, क्या होगा ये, यह होगा, A n minus A 1 upon 1 plus A n और A 1, use this formula, यदि यहाँ पर minus है, तो यहाँ पर minus आएगा, ठीक है, और यदि यहाँ पर plus है, तो यहाँ पर plus आएगा, हमारे पास यहाँ पर minus है, तो क्या हो जागा, यह X और यह भाई है, तो क्या हो जागा, 10 inverse, ब्यार रखेगा, यह ऐसे होगा, तो 10 inverse this minus this upon 1 plus this, क्लिए है रहाँ ना, अब मारे पास एक property और है, कि 10 inverse X, 10, 10 inverse X को हम क्या लिख सकते हैं, X लिख सकते हैं, तो हमें इसको क्या लिख सकते हैं, इस पूरे चीज को लिख सकते हैं, यहाँ inverse और यहाँ पर खाली 10 है, तो यह चीज क्या हो जाएगी, यह चीज भी हो जाएगी, इन बस्टों कोटे भी बहुत सारे questions करा रखे हैं, ठीक है, और पूरा मैंने matrix के concept को भी आपको explain कर रखा है, केलिकुलोस के इस topic को हम बहुत जल्दी start करने जा रहे हैं, यह आपकी कोई problem है, तो जरूर हमें बताएं, और playlist पर जाकर आप पुरानी वीडियो देख सकते हो, आप पुरानी वीडियो देख कर बहुत कुछ अपने बलबूते पर आप काम करने कोशुश कर सकते हो, जरूर करने कोशुश करने हैं, आप अपना ख्याल रखे हैं, और खुश रहे हैं, तैंक्यू बड़े मच्च, त तैंक्यू